जय श्री हरि विष्णु spiritual Gyan channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे एक ऐसे मंदिर के बारे में जहां पर चढ़ाई जाती है चप्पलों की माला। तो वीडियो को शुरू करते हैं। मंदिरों में लोग माथा टेकने के साथ साथ चढ़ावा भी चढ़ाते हैं। लोग चढ़ावे में मुख्यतः फूलों की मालाएं, प्रसाद या जिसके पास अधिक पैसा होता है वो सोना चांदी का चढ़ावा चढ़ाते हैं। लेकिन भारत में एक मंदिर ऐसा भी है जहाँ फूलों की माला नहीं बल्कि चप्पलों की माला चढ़ाई जाती है। जी हाँ, कर्नाटक के गुलबर्ग जिले में स्थित लकम्मा देवी का मंदिर है। इस मंदिर के बाहर नीम का एक पेड़ है। माँ के भक्त मंदिर के बाहर नीम के पेड़ पर चप्पल टांगते हैं। यहाँ के लोगों का मानना है कि उनके द्वारा चढ़ाई गई चप्पल को पहनकर माँ रात भर घूमती है, जिससे चप्पल चढ़ाने वाले की सारी इच्छाएं व दुख दर्द दूर हो जाते हैं। दरअसल हर साल दीपावली के बाद आने वाली पंचमी के दिन इस मंदिर में मेले का आयोजन किया जाता है। उस दिन देश के हर कोने से बड़ी संख्या में श्रद्धालु इस मंदिर में पहुंचते हैं। इस दिन श्रद्धालु मंदिर में मन्नत मांगते हुए मंदिर में लगे नीम के पेड़ पर चप्पल की माला बांधते हैं। मान्यता के बारे में बात कर लेते हैं। गांव वालों का कहना है कि देवी माँ एक बार गांव की पहाड़ी पर टहल रही थी, तभी दुतारा गांव के देवता की नज़र देवी माँ पर पड़ी। उसके बाद दुतारा गांव के देवता ने उनका पीछा करना शुरू कर दिया। देवी माँ ने उनसे बचने के लिए अपने सिर को जमीन में धंसा लिया था। लकम्मा देवी का मंदिर उसी स्थान पर बनाया गया है। माता की मूर्ति को भी उसी अवस्था में रखा गया है और लोग आज भी देवी माँ की पीठ की पूजा करते हैं। लोगों का ये भी कहना है कि पहले इस मंदिर में बैलों की बलि दी जाती थी, लेकिन सरकार द्वारा जानवरों की बलि पर रोक लगाने के बाद बलि देना बंद कर दिया था। लोगों का कहना है कि उसके बाद यह परंपरा शुरू की गई, मंदिर में चप्पल टांगने वाली।